नमः शिवाय, जय श्री महाकाल, हर हर महादेव। दोस्तों, शनिवार के दिन आप शनि से संबंधित जितनी सारी पीड़ाएं हैं, बाधा है, उनसे आप बच सकते हैं। साथ ही साथ हफ्ते में दो ही ऐसे दिन होते हैं जिस दिन आप शनि की पीड़ाओं का बहुत ही अच्छे से उपाय और हल कर सकते हैं। वो है मंगलवार और दूसरा दिन है शनिवार। तो आज शनिवार है, तो आज शाम को आप यह उपाय अवश्य रूप से करें और शनि की बाधाओं से बचें, क्योंकि आने वाले छः महीनों तक शनि आपको परेशान कर सकता है। कई सारी पीड़ा है, कई सारी चीज़ें ऐसी लाइफ में कर सकता है जिसके बारे में आपने कभी सोचा नहीं होगा। तो ये वक्त है अभी आपके पास कि आप शनि की पीड़ाओं से बचने के लिए शनिवार के दिन चमत्कारिक उपाय करें और शनि की सभी पीड़ाओं से आप बच सकते हैं। लेकिन अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, कमेंट्स में भोलेनाथ का नाम लिखें और अगर आप चाहते हैं अपनी कुंडली का विश्लेषण हमसे करवाना, स्क्रीन पर नंबर चल ही रहे हैं, आप व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लेकर हमसे बात कर सकते हैं, उसका फीस शुल्क लागू है। दोस्तों, सबसे पहला उपाय आपको ये करना है कि आज शनिवार के दिन पीपल के वृक्ष के नीचे सरसों के तेल का दीपक तो आप हर शनिवार लगाते ही होंगे, लेकिन आज आपको सरसों का तेल का दीपक लगाने के बाद में हनुमान चालीसा का पाठ करना है और बजरंग बाण का पाठ करना है। कम से कम एक बार और अधिकतम ग्यारह बार आप पाठ कर सकते हैं। सभी लोग कर सकते हैं, महिला पुरुष सभी लोग, ऐसा नहीं कि यह नहीं कर सकते वो नहीं कर सकते। दूसरा उपाय आपको करना है, आज कौवों को अगर आपके आसपास हो या कबूतर हो या पक्षी कोई भी हो, इन पक्षियों को दाना अवश्य रूप से डालें या मछलियों को भोजन करवाएं। इससे शनि संबंधित जितनी सारी पीड़ा है उनसे व्यक्ति को छुटकारा मिलता है और जीवन में तरक्की उन्नति होती है। और जितनी सारी परेशानियां जो शनि आपके जीवन में स्ट्रगल के तौर पर दे रहा है या दे, देने वाला है, उनसे आपको छुटकारा बहुत हद तक मिलेगा। दोस्तों, तीसरा उपाय है, आप अपने घर में ही, मान लीजिए बाहर नहीं जा सकते तो घर में भी हनुमान चालीसा का पाठ कर सकते हैं। आप हनुमान चालीसा के साथ शनि चालीसा का पाठ भी आप कर सकते हैं। दोनों चालीसा में से कोई एक चालीसा का पाठ करने से या दोनों भी करें तो भी कोई दिक्कत की बात नहीं है। दोनों करने से आपके जीवन में एक बहुत बड़ा बदलाव आने वाले दिनों में दिखाई देगा। हर मंगलवार करें, हर शनिवार करें, आने वाले छः महीने तक तो अपनी रूटीन बना ही लें, अन्यथा तनाव, डिप्रेशन और ऐसी परेशानियां जिन परेशानियों, अनएक्सपेक्टेड परेशानियां जिनके बारे में हमने कभी सोचा ना हो, कल्पना भी नहीं की, उस तरह की परेशानियां हमारे साथ शनि दे सकता है और उन परेशानियों से बचने के लिए इन उपायों को आपको ज़रूर करना है। अगला उपाय है कि ज़रूरतमंद लोगों को वस्त्र दान करें, क्योंकि जितने लोग ज़रूरतमंद हैं, जो लोगों को जिन चीज़ों की आवश्यकता है, अगर वो चीज़ें आप प्रदान उन्हें करेंगे तो सबसे ज़्यादा शनि सकारात्मक होता है इस कर्म को करने से। चाहे भोजन हो, कपड़े हो, चप्पल हो, जूते हो, जो आप अफोर्ड कर पाएँ वो चीज़ें अगर आप किसी को डोनेट करते हैं आवश्यक और ज़रूरतमंद लोगों को, तो दोस्तों यकीन मानिए कि आप शनि संबंधित जितनी सारी पीड़ाएं और बाधाएं उनसे बाहर आ सकते हैं और हमेशा के लिए शनि की समस्याओं से बच सकते हैं। तो आज आप करें या ये मंगलवार करें या रोज़ भी करें, जब भी आप अफोर्ड कर पाएँ सात दिनों के भीतर, उन्हें ज़रूर आपको करना ही है। तो ये चीज़ें करने पर बहुत सी चीज़ें आपकी फ़ायदेमंद होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।